हलो एवरिवन वेलकुम बैक टो माय चानल कोपवित हर्शिदा आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं मार्किट स्टाइल में चना जोर करम की रेसिपी वह अभी एक तम थेले वाली स्टाइल में चलो दो शुरू करते हैं आज की रेसिपी तो सबसे पहले हम यहां पर ले लेंगे लगभग एक बॉल चना जोर यह मार्किट में आपको आराम से मिल जाएंगे इसके ऑप्शन में हम उबले हुए काले चने भी ले सकते हैं अब इसे ट्रांसफर कर लेंगे एक बॉल में अब हम इसमें एड करेंगे लगभग एक बारी कटी हुई प्यास इसके अलावा हम इसमें एड करेंगे एक बारी कटी हुई हरी मिल्च तो यहां पर मैंने तीकी हरी मिल्च ली है साथ ही हम इसमें एड करेंगे बारी कटी हुई पत्ता गोबी यह मैंने लगभग तीन से चार बड़े चमच लिए हैं इसके अलावा एक ब तो यहां जो चना जोर करम मसाला है यह कुछ नहीं यह सिर्फ नमक लाल मिर्ची और चाट मसाला है तो इसके अलावा हम इसमें आड़ कर देंगे आधा लिम्बू का रस और इसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह देखिए हमारी सारी चीजे अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं तो हम इसे सर्फ करेंगे एक पेपर प्लेट में ऐसे तो मार्केट में अगर आप चना जूर गरम खाने जाएंगे तो आपको यह निउस पेपर के एक चोटे से पीस में आपको यह मिलता है लेकिन यहां पे मैं इसे पेपर प्लेट में सर्फ कर रही हूं और फिर इसके वपर हम थोड़ा सा जो चना जूर गरम का मसाला है वो स्प्रिंक्ल कर देंगे और इसे गानिश करेंगे हरे धन्यसे तो देखिए हमारा जो चना जूर गरम है वो एक दम रेडी है तो मज़ mail उठाएए इस पेशल थेले वाली स्टाइल में चना जूर में अगली रसेपी किसा, बाइ बाइ!